हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Sagar यूट्यूब चैनल और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने मॉडम में किसी डिवाइस को ब्लॉक कर सकते हैं वाईफाई से। मतलब आपके वाईफाई से कोई दूसरा डिवाइस कनेक्ट ना हो पाए, उसको कैसे ब्लॉक करेंगे। तो केस ये है कि मेरे जो पड़ोसी का लड़का है, मतलब जो पड़ोसी में मेरे हैं वहाँ एक लड़का रहता है जो मेरा वाईफाई यूज़ करता है, क्योंकि जो मेरा मॉडम है वो काफ़ी पुराना है, डब्ल्यू पी एस फ्लॉ है उसमें, तो मतलब कि वो हैक हो जाता है और उसको मैंने हैक करना सिखाया है और मेरा वाईफाई हैक करके वो इंटरनेट चलाता है। तो क्यों ना उसका डिवाइस ब्लॉक किया जाए कि वो मेरा वाईफाई यूज़ ना कर पाए, क्योंकि बिल मैं भरता हूं और मज़े वो ले रहा है, तो ये तो ठीक बात नहीं है। तो चलिए उसके मज़े काटते हैं और मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप ऐसे लोगों को अपने वाईफाई से ब्लॉक कर सकते हैं। तो करना यह है, आपको अपने ब्राउज़र को खोल लीजिए और यहाँ पर ये लिखिए one nine two point one six eight point one point one और एंटर कीजिए। अब यहाँ पर ये यूज़र नेम और पासवर्ड मांगेगा। अलग अलग मॉडम की अलग अलग यूज़र नेम और पासवर्ड होते हैं। अगर आप आई बॉल का आई बैटन यूज़ कर रहे हैं, यही मॉडल यूज़ कर रहे हैं, या आई बॉल का कोई भी यूज़ कर रहे हैं, तो आपका यूज़र नेम एडमिन होगा और पासवर्ड भी एडमिन होगा। ठीक है। अगर कोई और मॉडम यूज़ कर रहे हैं तो आपके मॉडम जो आप खरीद के लाए थे उसके डब्बे पर लिखा होगा आपका डिफॉल्ट यूज़र नेम और पासवर्ड, या आप अपने मॉडल नंबर को गूगल पर सर्च करके उसका जो डिफॉल्ट यूज़र नेम और पासवर्ड होता है उसे आप जान सकते हैं। उसको यहां पर डाल दें और लॉग इन कर दें। ठीक है। लॉग इन करने के बाद आपको ऐसा पेज दिखेगा। अब जरूरी नहीं है कि हर मॉडम में ऐसा ही पेज दिखे, लेकिन जो ऑप्शंस होते हैं, जो फीचर्स होते हैं, वो लगभग सेम ही होते हैं। उनका नाम थोड़ा बदल सकता है, लेकिन चीजें यही रहती हैं। अब यहां पर हमें देखना है कि कितने डिवाइस कनेक्टेड हैं वाईफाई में। अब मैंने अपने घर के सारे वाईफाई डिवाइस डिस्कनेक्ट किए हुए हैं, ये चेक करने के लिए कि क्या कोई और कनेक्टेड है। तो चलिए वायरलेस इन्फो पे क्लिक करते हैं और देखते हैं शो एक्टिव क्लाइंट्स, कितने वाईफाई डिवाइसेस ऑन हैं। तो आप देख सकते हैं कि दो डिवाइसेस यहां कनेक्टेड हैं, तो मेरे तो सारे डिवाइसेस डिस्कनेक्टेड हैं। तो ये आखिर दोनों हैं कौन? तो ये जो दोनों डिवाइस हैं ये मेरे पड़ोसी के हैं, मेरे नहीं हैं। तो चलिए इनको ब्लॉक करते हैं। सबसे पहला ये डिवाइस ले लेते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं और एक नोट पैड पर पेस्ट कर लेते हैं इसका मैक एड्रेस। अब मैक एड्रेस क्या होता है? देखिए, अलग-अलग डिवाइस की आइडेंटिफिकेशन होती है, वाईफाई की आइडेंटिफिकेशन होती है, उसको मैक एड्रेस कहते हैं। अलग-अलग डिवाइस का ये अलग होता है। ठीक है। तो वाईफाई मैक एड्रेस जो होता है आपका, आप अपने डिवाइस में अपना कैसे देख सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ, सुन लीजिए। अगर आपके पास सैमसंग का डिवाइस है तो आप, या आप कोई भी एंड्रॉयड है तो ऐसे ही आसपास ही होगा वो ऑप्शन। तो आपको क्या करना है, सेटिंग में जाना है, अबाउट डिवाइस पर टैप करना है और आप फिर नीचे नीचे जाइए और स्टेटस पर टैप कीजिए। वहां पर आपको आपकी IP address, local IP address जो होती है वो, ब्लूटूथ का एड्रेस, सीरियल नंबर, और वाईफाई मैक एड्रेस मिल जाएगा। तो वही आपका वाईफाई मैक एड्रेस है। ध्यान दें कि आप अपने डिवाइस को कनेक्ट करके अपना ही मैक एड्रेस ना ब्लॉक कर दें, नहीं तो आप <laughs> वाईफाई से कनेक्ट नहीं कर पाएंगे अपने डिवाइस को। लेकिन बाद में अनब्लॉक कर सकते हैं, लेकिन ऐसा ना हो कि आप अपना ही ब्लॉक करें और फिर आप परेशान रहें कि मेरा डिवाइस क्यों कनेक्ट नहीं हो रहा है, तो इसलिए मैंने आपको बता दिया। चलिए, तो ये जो मैक एड्रेस है ये मेरे पड़ोसी का है और इसे हमें ब्लॉक करना है। तो यहाँ से नोटपैड पे पेस्ट करने के बाद इसके जो कॉलन है वो सारे हटा दीजिए। चलिए, इसके कॉलन जो है ये हटा देता हूँ मैं, सिर्फ नंबर्स और ये रहने देता हूँ अल्फ़ाबेट्स, क्योंकि मेरा मॉडम कॉलन्स एक्सेप्ट नहीं करता। तो इसको मार्क कीजिए और कॉपी कर लीजिए, ठीक है। इसको माइनस कर दीजिए, इसको भी काट दीजिए। चलिए, तो उसके बाद नेटवर्क सेटअप पर जाइए। आपके में कुछ और हो सकता है, नेट सेटअप हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। आप जाइए और यहाँ वायरलेस पे क्लिक कीजिए। बेसिकली आपको वायरलेस सेटिंग में जाना है। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा mac filtering, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए डिनाई लिस्टेड, मतलब जो भी लिस्ट किए गए मैक एड्रेस हैं उनको मेरे wifi Modem से कनेक्ट नहीं होने देना। यहाँ पर वो मैक एड्रेस को पेस्ट कीजिए और ऐड कर दीजिए। अब आपका जो मॉडम है वो रीस्टार्ट होगा। रीस्टार्ट होने के बाद वो मैक एड्रेस वाला जो डिवाइस है वो मेरे वाईफाई से कनेक्ट नहीं कर पाएगा, चाहे उसके पास मेरा वाईफाई का पासवर्ड क्यों ना हो, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये सेलेक्ट कर लिया, अप्लाई कर दिया। बस ये अप्लाई करने के बाद अब वो डिवाइस मेरे मॉडम से कनेक्ट नहीं हो पाएगा। तो सीख गए आप कि कैसे किसी को वाईफाई पे ब्लॉक करते हैं, अगर कोई फालतू लोग इस्तेमाल कर रहे हो आपके वाईफाई को, सारी स्पीड ले रहे हो। कई बार ऐसा लगता भी नहीं है कि कोई यूज कर रहा है, लेकिन यूज कर रहा होता है। आप चेक कीजिए कि आपके वाईफाई को कोई और तो यूज नहीं कर रहा है। I hope आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी और आप सीख गए होंगे कि कैसे किसी को वाईफाई से ब्लॉक किया जाता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसको शेयर करें, लाइक करें और अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.